Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं जो भी छात्र BA में हो या फिर Bsc में हो या फिर BCom फर्स्ट सेमेस्टर है, मतलब कि फर्स्ट ईयर में है और उनका फर्स्ट सेमेस्टर है, तो उनके लिए सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट पेपर का आपको पता होगा। इसमें हम यूनिट नंबर फर्स्ट को पहले कवर कर चुके हैं पार्ट वन और पार्ट टू में। अब हम पार्ट थ्री इस वीडियो को आप देख रहे हैं, ये वीडियो का पार्ट थ्री है और पार्ट थ्री में हम देखेंगे ये जो आपका पेपर का नाम हो जाएगा फूड एंड न्यूट्रिशन और हाइजीन, मतलब कि आहार, पोषण और स्वच्छता के बारे में। ये यहां से क्वेश्चन चाहे BA में हो, Bsc में हो, BCom में हो, यहां से क्वेश्चन बनेंगे। एमसीक्यू क्वेश्चन 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें आपको 100 के 100 क्वेश्चन करने होंगे, ठीक है। और आपको तीन घंटे या फिर डेढ़ घंटे का टाइम दिया जाएगा। कुछ यूनिवर्सिटी डेढ़ घंटे का टाइम दे रही है, कुछ यूनिवर्सिटी तीन घंटे का टाइम दे रही है। आपको कोई डरने की जरूरत नहीं है। आप बिहार, आप देखो, आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, बिहार से हैं, एमपी से हैं, या, या फिर आप कह सकते हैं यूके उत्तराखंड से हैं, आपको मैं वादा कर सकता हूं जो मैंने आपको 2022 में जो इंपोर्टेंट दिए हैं उन उन क्वेश्चनों को पढ़ के चले जाना, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। ये मैं खुद कह सकता हूं, लिख के दे सकता हूं। मैं आपसे वादा कर रहा हूं, कुछ भी मत पढ़ना एक्स्ट्रा, जो मैं आपको बोल रहा हूं बस उतना पढ़ के चले जाना है, बाकी कुछ देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। यही सारे क्वेश्चन छपेंगे, बाकी कुछ नहीं देखना है आपको। अभी यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब कर लेना है। जो देख रहे हैं ना, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपकी लाइफ बदल देगा। मैं सच बोल रहा हूं, ध्यान से देख लेना मेरी बात को, समझ लेना। आपको कुछ और नहीं पढ़ना है, जो हम बोलते हैं बस उतना पढ़ के चले जाइए। पेपर में वही आएंगे जो हम बता रहे हैं। 85% प्लस आपको मिलेगा देखने को, और 100 की 100% जो आपको देख रहे हैं ना, फूड एंड न्यूट्रिशन और हाइजीन, मतलब कि आहार, पोषण और स्वच्छता जो पेपर का नाम हो जाता है, इसमें आप ध्यान रख लीजिए। BA first year, second year, third year, जिसका तीनों का आपको ये क्वेश्चन बनते हैं। Physical education, sport and physical education का पेपर बनता है, उसके लिए मैंने आपको important question दे रखे हैं वीडियो बनाकर। हाँ, आप इसकी पीडीएफ के पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप जो नोट्स देख रहे हैं ना, इसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक टेलीग्राम पर मिल जाएगा, टेलीग्राम पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, या आपको B B A by, BCom by, BSc by Paper Hacker पर भी आपको इसका लिंक मिल जाएगा, जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां ध्यान से देख लो बेटा, अब यहां से ध्यान से देख रहे हैं आपको, यहां देखो क्या दे रखा है। पहला क्वेश्चन है, पहला ही क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। आरडीए का पूरा नाम क्या होता है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब कि मैक्रो और माइक्रो जो तत्व होते हैं उनके बारे में आपसे पूछता है, ठीक है। जैसे कि आरडीए का पूरा नाम क्या होता है, आरडीए का नाम आप देख सकते हो, यहाँ आपको आंसर दिया होगा, क्वेश्चन दिया होगा और उसके तुरंत बाद में आंसर दिया होगा। इस तरीके से आपको पूरा नोट्स मिल जाएगा, आप नोट्स को डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो यहाँ आरडीए का फुल फॉर्म पूछी गई है, तो आप जानते हैं रिकॉम्बिनेंट डाइट कह सकते हैं डाइटरी और लाइसिस होता है, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म होती है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, संतुलित आहार को प्रभावित करने वाला तत्व कौन सा होता है। तो संतुलित आहार होता है, उसको प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से होते हैं, तो आप कहोगे सभी होते हैं। कौन कौन से, एक स्वस्थ, जलवायु और मौसम और क्रियाशीलता, उपरोक्त सभी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरडीए में महिला और पुरुष की मात्रा कैसी होती है? तो आरडीए में जो पुलिस महिला और पुरुष की जो मात्राएं होती है वो अलग अलग होती है। कैसी बेटा होती है? अलग अलग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरडीए में कौन कौन शामिल है? तो आप कहोगे कार्य भी शामिल होता है, लिंग भी शामिल होता है, आयु भी शामिल होती है, तो ये सभी शामिल होते हैं आरडीए में, ठीक है, याद रखना इस बात को, मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक अवस्थाएं भी आहार की मात्रा और पोषण तत्वों की आवश्यकताओं को प्रभावित करती है। ये अवस्था किसके अवस्थाएं हैं? तो ये कौन सी अवस्थाएं होती है? तो आपको ये सभी है, गर्भ अवस्था भी होती है, ठीक है, ऑपरेशन अवस्था के बाद या फिर दुग्धपान की अवस्थाएं, ये सभी अवस्थाओं को हम लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनते हैं। अब यहां देखिए कार्बोहाइड्रेट के, यहां बोला गया है कार्बोहाइड्रेट के संगठन का निम्न में से कौन सा अंग नहीं है? तो कार्बोहाइड्रेट के संगठन का कौन सा अंग नहीं है? तो आपको के नाइट्रोजन जो होता है वो नहीं होता है, बाकी ऑक्सीजन भी होता है, हाइड्रोजन भी होता है, कार्बन भी होता है, लेकिन नाइट्रोजन क्या होता है, कार्बन डाई जो कार्बन हाइड्राइड होते हैं उसका एक मुख्य घटक नहीं होता है या मुख्य संगठन नहीं होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया पेड़ पौधों के हरे देखो हरे बराबर पत्तों में एक विशेष पदार्थ पाया जाता है, उसे कहते हैं, उसे देखो हरे जो पेड़ पौधे होते हैं में हरे पत्तों में एक विशेष पदार्थ पाया जाता है, वो पाया जाता है क्या बताओ? क्लोरोफिल होना चाहिए था बेटा, यहाँ ग्लोबिल, ग्लोबिल पाया जाता है, उन्होंने लिखा है ग्लोबिल पाया जाता है, लेकिन जो हरे पत्ते होते हैं हरे किसके, क्लोरोफिल के कारण होते हैं वैसे, लेकिन सबसे विशेष जो पदार्थ पाया जाता है वो ग्लोबिल पाया जाता है। इस बात को याद रखनी, पेड़ पौधों के हरे पत्तियों में क्या पाया जाता है सबसे ज्यादा, तो आपको कि ग्लोबिल पाया जाता है, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करना। लेकिन कभी कहे कि पेड़े हरे किसके कारण होते हैं, तो क्लोरोफिल के कारण होते हैं, इस बात को याद रखना, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले। अब यहाँ देखिए, यहाँ बोला गया है कार कार्बोहाइड्रेट का स्टार्च युक्त पदार्थ कौन सा होता है? कार्बोहाइड्रेट के स्टार्च युक्त पदार्थ होते हैं वो जौ भी होता है, बाजरा भी होता है और गेहूं भी होता है। उपरोक्त सभी को हम लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्टार्च है, स्टार्च क्या होता है? तो पॉलीसैकेराइड एक स्टार्च होती है बेटा, पॉलीसैकेराइड क्या होता है? एक स्टार्च होता है, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में पाई जाने वाली ऊर्जा, तो एक ग्राम यदि कार्बोहाइड्रेट लेते हैं तो चार कैल कैलोरी जिसे कहते हैं, कैलोरी आपको प्राप्त होती है। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में चार कैलोरी प्राप्त होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट की प्राप्ति के साधन को कितने भागों में बांट सकते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट की जो प्राप्ति है उसको दो भागों में बांट सकते हैं, उसको प्राप्त करने के साधनों को, ठीक है, प्राप्ति मतलब प्राप्त करने के साधनों। कार्बोहाइड्रेट के एक अणु में कितने परमाणु कार्बन होते हैं? एक अणु में छह यदि कार्बोहाइड्रेट का एक अणु है, एक ठीक है न्यूक्लियर है, तो उसमें जो परमाणु की संख्या होगी, ठीक है, एटम की संख्या होगी वो छह होगी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया एक जटिल कार्बोज होते हैं। एक जटिल कार्बोज कैसा होता है? तो सेलुलोज होता है बेटा, सेलुलोज एक जटिल कार्बोज कहलाता है, सेलुलोज याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी स्तनधारियों में दूध में उपस्थिति रहता है, तो सभी स्तनधारियों के दूध में क्या उपस्थित है? लैक्टोज बेटा, लैक्टोज है। कोई भी स्तनधारी है, चाहे वो महिला है चाहे कोई भी है, ठीक है, तो तो उसके जो दूध में जो उपस्थित होता है वो होता है लैक्टोज। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, ठीक है, पैक्टिन पाया जाता है, तो पैक्टिन किसमें पाया जाता है? तो आप कह सकते हैं पके हुए फलों में पैक्टिन पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति के साधन है, तो ये सभी साधन बेटा कार्बोहाइड्रेट के प्राप्ति के साधन है, मतलब कि आलू से भी हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है। और बात करें अरवी जो है, अरवी से हम गुहिया घुइया बोलते हैं, इससे भी और जिमीकंद से भी हमें कार्बोहाइड्रेट मिलता है, प्राप्त होता है। उपरोक्त सभी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य क्या है? तो कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख जो कार्य होता है वो होता है ऊर्जा व शक्ति प्रदान करना। ऊर्जा व शक्ति प्रदान करना कार्बोहाइड्रेट का प्रमुख कार्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट के कुल आ, कुल कितने प्रकार होते हैं? तो कार्बोहाइड्रेट के दो प्रकार होते हैं बेटा, दो। कार्बोहाइड्रेट कितने प्रकार होते हैं? दो प्रकार होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति का प्रमुख साधन नहीं है, तो निम्न में कार्बन कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति का प्रमुख साधन वसा नहीं होता है, जो हमें कार्बोहाइड्रेट बेटा वसा से नहीं मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट प्राप्ति के शर्करा युक्त पदार्थ कौन सा है? तो देखो शर्करा युक्त होना चाहिए, मतलब कि उसमें कार्बोहाइड्रेट भी होना चाहिए और शर्करा मतलब कि मीठा भी होना चाहिए। तो आपको कि गुड़ होता है, बूरा होती है, शर्करा होती है, ये सभी हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि वसा में उपयोग, वसा के सॉरी देखिए वसा के उपयोग के लिए बहुत जरूरी है वो कार्बोज, वसा के उपयोग के लिए सबसे ज्यादा होती है कार्बोज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट की कमी से क्या हो जाता है? तो याद रखना जो कमजोरी आ जाती है, कार्बोहाइड्रेट यदि हम नहीं लेंगे तो हमारी बॉडी में कमजोरी महसूस देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साधारण शर्करा कौन सी होती है? तो ग्लूकोज एक साधारण शर्करा होती है, मतलब कि चीनी टाइप की जो कहते हैं ना, वो साधारण शर्करा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोज का पाचन जल्दी होता है जबकि अपेक्षा सबकी, जिसकी अपेक्षा वसा की अपेक्षा, तो बेटा वसा की अपेक्षा कार्बोज का जो पाचन हो जाता है वो जल्दी हो जाता है। मनुष्य 10 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त करता है, तो मनुष्य 10 कैलोरी ऊर्जा प्राप्त करता है एक, ठीक है, ऊर्जा प्राप्त करता है तो दो सही एक बटे दो ग्राम, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्बोहाइड्रेट कहाँ अधिक संग्रहित है? तो आपको फल फूल में सबसे ज्यादा कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त में ग्लूकोज की मात्रा कितनी होती है? तो रक्त में ग्लूकोज मतलब कि जो मीठापन आप देखते हैं, जब आपको जब खून निकलता है तो थोड़ा सा आप ऐसे करें मुंह से चाटिएगा, आपको महसूस हो जाएगा कि वो किस तरह, मतलब क्या उसमें क्या होता है। तो आप कहोगे ग्लूकोज की जो मात्रा होती है वो 70 से 90% क्या होती है, 90 देखो एमजी प्रति एमएल होता है।
जीएम, सॉरी यहाँ बोला गया एम जी, ठीक है, एम जी प्रति एम एल, ठीक है, प्रति एम एल में 90 से इतने एम जी तक क्या होती है, आप कहोगे ग्लूकोज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि कार्बोज की मात्रा कम होने से व्यक्ति को क्या नहीं मिल पाती, तो आपको ऊर्जा नहीं मिल पाती। कार्बोज की मात्रा यदि कम हो जाएगी तो व्यक्ति को ऊर्जा नहीं मिल पाएगी, इस बात को याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है ग्लूकोज सबसे सरल, ठीक है, सर, शर्करा है, ये कथन सत्य असत्य है? तो आप कहोगे ये कथन सत्य है कि ग्लूकोज सबसे सरल और सबसे सिंपल शर्करा है, ठीक है। यहाँ बोला गया सुक्रोज को कहते हैं, सुक्रोज को घरेलू शर्करा कहते हैं। सुक्रोज जानते हो, उसे घरेलू शर्करा शर्करा कहते हैं, जैसे कि हम चीनी वगैरह कहते हैं ना, वो सुक्रोज कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया, ध्यान से देखिए, दूध, छैनी, अंडा, संतरा, टमाटर आदि स्रोत होते हैं कार्बोज के। कार्बोज सबसे ज्यादा संतरा, अंडा और छैनी में पाया जाता है, दूध में पाया जाता है। यहाँ बोला गया है डाइसैकराइड्स का उदाहरण है, तो डाइसैकराइड का सुक्रोज भी है, लैक्टोज भी है और माल्टोज, ठीक है, माल्टोज भी है, तो ये सभी क्या हो जाएंगे, डाइसैकराइड्स के उदाहरण हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉलीसैकेराइड निम्न में से कौन कौन से हैं, तो आप कहोगे पैक्टोज एक क्या होता है, पॉलीसैकेराइड्स होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है माता के दूध में कौन सा कार्बोज पाया जाता है, तो आप कहोगे लैक्टोज पाया जाता है स्तनधारियों के दूध में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है लार में किस पोषण तत्व का पाचन आ, कह सकते हैं शुद्ध होता है, तो हाइड कह सकते हैं कार्बोहाइड्रेट का जो पाचन होता है वो शुद्ध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है एमाइलेज एंजाइम पाचन में मदद करता है, जो एमाइलेज एंजाइम होता है वो कार्बोज के पाचन में मदद करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मनुष्य आहार का मूल कौन सा है, तो वो स्टार्च होता है। आहार देखो यहां बोला गया मनुष्य आहार का मूल स्टार्च होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मानव शरीर में स्टार्च के पाचन के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी एंजाइम है, वो होता है बेटा कौन सा एंजाइम सबसे अधिक होता है मनुष्य के स्टार्च पाचन में, वो होता है एमाइलेज। एमाइलेज सबसे ज्यादा स्टार्च को पाचन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है एमाइलेज संबंधित होता है, वो कार्बोज से संबंधित होता है एमाइलेज एंजाइम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सोपो सोपोनिन रासायनिक यौगिक का एक वर्ग है जो जो विभिन्न में विशेषता पाए पाया जाता है, तो आप कहोगे पादप प्रजातियों में सबसे विशेषता पाया जाता है, ठीक है। अब यहां देखिए ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, इसको एक बार देखिए। यहां बोला गया है ग्लाइकोप्रोटीन कितना प्रतिशत कार्बोहाइड्रेट के एक चर संगठक सहित जैव रासायनिक दृष्टि से महत्वपूर्ण यौगिकों के यौगिकों का समूह है, तो आप कहोगे कितने परसेंट है, वो कहोगे एक से लेकर अस्सी परसेंट तक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है माइक्रो पॉलीसैकेराइड के साथ कौन सहयोग में, मतलब संयोजन से कौन सा एक संयोजन बनेगा जिसमें प्रोटी कह सकते हैं प्रोटीओ ग्लाई ग्लाइकस के रूप में पाए जाते हैं? तो वो पाए जाते हैं कार्बोज, कार्बोज पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कार्बोहाइड्रेट के अत्यधिक सेवन का परिमाण क्या होता है? तो आप कहोगे मोटापा हो जाता है। आप कार्बोहाइड्रेट का अधिक आप यूज करोगे, सेवन करोगे तो आपको मोटापा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लैक्टेज एंजाइम जटिल मिल्क, ठीक है, और शुगर लैक्टोज को किसमें तोड़ देता है? तो आप कहोगे वो तोड़ देता है ग्लूकोज और गैलेक्टोज में तोड़ देता है। ऑप्शन नंबर हम बी को लॉक कर देना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि लैक्टोज जो एंजाइम होता है वो जटिल सुक्रोज लैक्टोज को किसमें तोड़ देता है? तो आपको ग्लूकोज और गैलेक्टोज में तोड़ देता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टाइलिन की क्रिया में कार्बोज के पाचन की प्रक्रिया में शामिल होता है, तो आप कहोगे ये सभी शामिल होते हैं, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है टाइलिन, बेटा टाइलिन एक एंजाइम होता है जो लार में पाया जाता है, ठीक है, इस बात को याद रखना है। यहां बोला गया है ग्लाइकोज एकत्रित होता है किस रूप में? तो आप कहोगे वो होता है ग्लाइकोजन, ग्लाइकोजन के रूप में होता है, ग्लाइकोजन के रूप में होता है, ग्लूकोज एकत्र होता है ग्लाइकोजन के रूप में। यहाँ कह रहा है ग्लाइकोज कह सकते हैं ग्लाई, देखो ग्लाइकोजन का संग्रह शरीर के किस भाग में होता है? तो यकृत मतलब कि लीवर में होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्बोज का कार्य क्या होता है? प्रोटीन को मुक्त करना। प्रोटीन को मुक्त करना का कार्बोज का मुख्य कार्य होता है, मुख्य कार्य होता है कार्बोज को क्या होता है? कार्बोज का कार्य प्रोटीन को मुक्त करना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है, देखो यहाँ है बोला गया है फर्नो, फर्नो फलो होगा, ठीक है, फलो होगा, ठीक है, फलो ना होगा, फलो, फलों की शर्करा कहा जाता है। फलों की शर्करा क्या होती है? वो फ्रक्टोज कहलाती है। फ्रक्टोज को फलों की शर्करा को बोलते हैं। फल में जो मीठापन होता है वो फ्रक्टोज के कारण होता है। दूध मीठा होता है वो लैक्टोज के कारण होता है, ठीक है, ठीक है ना, समझ रहे हैं मेरी बात को। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखिए एक व्यक्ति के समान आहार में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट संपूर्ण ऊर्जा को लगभग कितनी ऊर्जा प्रदान करता है? तो आप कहोगे साठ परसेंट प्रदान करता है। यहां बोला गया है कार्बोज देखो चयापचय प्रक्रिया को, प्रक्रिया में जो आखिरी पदार्थ होता है वो पायरुवेट होता है, पायरुवेट के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कार्बेज चयापचय की प्रक्रिया में पाए जाने वाले चरणों का सर्वप्रथम कौन सा है? तो सर्वप्रथम कौन सा आता है? तो सबसे पहले जो चरण में आता है वो होता है ग्लाइकोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है संदर्भित भोजन के साथ संतुलन में पोस्ट प्रेडियल रक्त ग्लूकोज प्रक्रिया पर आधारित भोजन का सरलीकरण सुरक्षा अधिसूचित कहलाता है, तो वो कहलाता है ग्लाइसेमिक, ग्लाइसेमिक कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों का प्रमुख भंडार कह सकते हैं भंडारण पॉलीसैकेराइड है, तो अब वो होता है, वो किसका भंडारण होता है? प्रमुख स्टार्च का होता है, ठीक है, तो स्टार्च का होता है। स्टार्च किससे मिलकर बना बनता है? तो आप कहोगे स्टार्च, बेटा स्टार्च किससे? आप कहोगे एमाइलोज और एमाइलोपेक्टिन से मिलकर बना होता है। ऑप्शन नंबर सी को लॉक करना, ए और बी दोनों राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, स्टार्च कहां टूटता है? तो छोटी आंत में टूटता है। स्टार्च कहां टूटता है बेटा? छोटी आंत में टूटता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में स्टार्च का पाचन सुरक्षा के लिए सर्वाधिक जिम्मेदार एंजाइम होता है, वो होता है एमाइलेसिस। एमाइलेसिस एंजाइम सबसे ज्यादा जिम्मेदार होता है स्टार्च के पाचन की क्षमता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, ग्लाइकोजेनेसिस की प्रक्रिया शामिल होती है, तो आप कहोगे सभी में होती है। ग्लाइकोसेक्स कह सकते हैं सिक्स फॉस्फेट के द्वारा और ग्लाइकोल फॉस्फेट और साथ ही साथ यूडीपी ग्लूकोज के द्वारा, ये सभी हो जाएंगे। स्टार्च का स्रोत होते हैं तो ये सभी होते हैं। स्टार्च के फल भी होते हैं, अनाज भी होते हैं, कंद भी होते हैं, उपरोक्त सभी को लॉक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भोजन में ऊर्जा का सबसे सांद्र स्रोत कौन सा होता है? तो वो कार्बोज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लार ग्रंथि के एंजाइम पाचन आ, करते हैं तो वो कार्बोहाइड्रेट का करते हैं। लार में टायलिन एंजाइम पाया जाता है, वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, शर्करा को वर्गीकृत किया गया है तो गैर कह सकते हैं विकारी खाद में, गैर विकारी खाद में निम्नलिखित में से किसका प्रतिशत दूध अधिक होता है? तो आप कहोगे कार्बोहाइड्रेट का। कार्बोहाइड्रेट का जो आ, कितना प्रतिशत दूध अधिक होता है, तो आपको कार्बोहाइड्रेट में क्या होता है, सबसे ज्यादा दूध होता है। यहाँ बोला है निम्न में से किसका प्रतिशत दूध अधिक होता है, तो बेटा कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कि यहाँ देखो ब्रॉन किसका एक अच्छा स्रोत है, तो कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन का ब्रॉन सबसे अधिक स्रोत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत अतिरिक्त शर्करा को किस वस्तु में बदलता है? तो यकृत जो होता है लीवर, वो शर्करा को किस में बदलता है? ग्लाइकोजन में बदल देता है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर देना, ठीक है। अब हम फैट्स के बारे में, जिसे हम बसा कहते हैं, बसा से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन बनते हैं। अब तक हमने कार्बोहाइड्रेट के ऊपर क्वेश्चन देखे थे, अब हम फैट के ऊपर देखेंगे, मतलब कि बसा जिसे कहते हैं। अब देखो कह रहा है बसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन, कौन सा नहीं है, तो बसा में विटामिन बी एक घुलनशील विटामिन नहीं है। आप कहोगे बसा तो कह सकते हैं कीड़ा।
जो आप देख रहे हैं कि vitamin K, vitamin E, vitamin D, vitamin A, ये तो वसा में घुलनशील होते हैं। तो विटामिन जो नहीं होता है वो बी और सी जो होता है वो क्या होता है बेटा, बी और सी क्या होता है, ये वसा में घुलनशील नहीं होते हैं। बी और सी ये जल में घुलनशील होते हैं, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से वसा में गुण क्या होते हैं? तो उपरोक्त सभी गुण होते हैं। पचने में अधिक समय लगता है, पानी में पानी में अघुलनशील होते हैं और ईथर और बेंजीन में घुलनशील होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो निम्नलिखित में निम्नलिखित में वसा का सांद्र स्रोत नहीं है, तो वो गेहूं नहीं होता बेटा, वसा का सांद्र स्रोत, ठीक है। मक्खन, घी, तिल सभी होते हैं जिससे मेरी फैट बढ़ती है, वो बात की जा रही है। यहाँ कह रहा है देखो कार्बनिक यौगिक होते हैं, वसा एक कार्बनिक यौगिक होते हैं जिसे फैट कहते हैं। यहाँ कह रहा है संतृप्त वसीय अम्ल कौन सा है, तो आपको ये सभी एक संतृप्त वसीय अम्ल कहलाते हैं, जिसे ओलिक अम्ल भी कहेंगे और की डोनिक अम्ल भी कहेंगे और लिनो लिनोनी एक अम्ल भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया मूंगफली में सबसे मूंगफली में लगभग कितने प्रतिशत वसा पाई जाती है, तो आप कहोगे पचास प्रतिशत फैट पाई जाती है मूंगफली के अंदर, सबसे ज्यादा प्रोटीन होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया देखिए निम्न में से संतृप्त वसीय अम्ल कौन सा है, तो आपको उपरोक्त सभी है, मैं ऊपर भी बता चुका हूं। यहां बोला ज्यादातर मोटे व्यक्ति को ही होता है मधुमेह रोग। मधुमेह जो रोग होता है वो ज्यादातर मोटे व्यक्ति को होता है, ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है वसा की कमी के कारण कौन सा रोग हो जाता है, तो वसा के वसा की कमी के कारण फ्राई कह सकते हैं फ्राइनोडर्मा, फ्राइनोडर्मा जो रोग होता है वो हो जाता है, फ्राइनोडर्मा वसा की कमी के कारण फ्राइनोडर्मा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है ऊर्जा प्राप्त करने के प्रमुख साधन कौन कौन से हैं, तो वसा सबसे मुख्य साधन होता है। यदि आप ऊर्जा चाहिए तो वसा का इस्तेमाल कर दीजिए, घी मक्खन खाओ तुरंत आ जाएगा एनर्जी, ठीक है, वो बात की जा रही है। यहाँ को बोला गया है वसा की अधिकता में कौन सा रोग हो जाता है, तो वसा यदि हमारे बॉडी में अधिक हो जाएगी तो ओवेट कह सकते हैं ओबेसिटी जो रोग हो जाता है वो हो जाता है। यदि वसा की कमी हो जाती है तो ड्राइनोडर्म कह सकते हैं फ्राइनोडर्मा हो जाता है, और अधिकता हो जाती है तो वेसिसिटी रोग हो जाता है। ये दोनों को याद रख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है अच्छी वसा में देखो कह रहा है अच्छी वसा किसे कहा जाता है, तो अच्छी वसा जो सबसे अच्छी वसा होती है, फैट होती है, उसे एच डी एल को कहा जाता है। क्या कहा जाता है बेटा, एच डी एल को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया अवशोषित वसा को क्या कहते हैं, अवशोषित वसा को हम क्राइलोमाइक्रोन्स कहते हैं, क्राइलोमाइक्रोन्स, ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखो अमाशयिक रस और पित्तरस भोजन की वसा को छोड़कर छोटे छोटे कणों में विभाजित कर देते हैं, ये क्रिया कहलाती है, तो ये कहलाती है बेटा इमाल इमाल्सिफिकेशन कहलाती है। ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो इसको ध्यान से देखेंगे, यहाँ बोला गया है लिनो लिनोलिक एसिड और आर्किडोनिक एसिड की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? तो आप कहोगे ये जनन प्रजनन रोग हो जाता है, चरम नष्ट रोग हो जाता है, त्वचा रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि त्वचा टोड टोड के समान किस पोषक तत्व की कमी हो जाती है? तो बसा के कारण हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है, देखिए बसा की अधिकता में कौन सा रोग हो जाता है? तो अभी हमने ऊपर भी बताया था, एक रोग और भी होता है, बसा जब अधिक हो जाती है तो जिसे ओबिसिटी रोग कहते हैं, ओबिसिटी रोग हो जाता है, ठीक है। और फ्रेको फ्रे, कह सकते हैं फ्राइकोडर्मा जो रोग होता है वो कमी के कारण हो जाता है बसा की। अब यहाँ देखो अधिकता की बात की जा रही है, बात वही है, आप उसको भी लगा सकते हैं और आप इसको भी लगा सकते हैं, ठीक है। जैसे आर्थियो आर्थियो स्केलो स्केलेरोसिस बोल देंगे इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है बसा उपस्थित रहती है, तो बसा किसमें उपस्थित रहती है? वो एपिथेलियम ऊतक में उपस्थित रहती है। ऑप्शन नंबर डी को लॉक कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बसा का जो ग्लाइकोल कह सकते हैं ग्लाइसरॉल किसके द्वारा यकृत में पहुंचाया जाता है? तो वो पहुंचाया जाता है देखो पृष्ठ पृष्ठीय शिखा द्वारा, जो एक पृष्ठ की सिरा होता है, पृष्ठीय सिरा होता है, उसके द्वारा पहुंचाया जाता है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे, यहाँ बोला है ग्लाई ग्लाइसरोल वसीय अम्ल और मोनो ग्लाइसरॉल कह सकते हैं ग्लाइसराइड ग्लाई कह सकते हैं मोनोग्लाइराइड्स मिलकर किसका निर्माण करते हैं? तो आप कहोगे वो करते हैं बेटा ट्राइग्लाइसराइड ग्लाइसराइड का राइड का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्राई देखो ट्राइग्लाइसराइड किसमें परिवर्तित हो जाती है? तो वो बेटा देखो लाइपोप्रोटीन और क्लाई कह सकते हैं देखो काइलोमाइक्रोन्स में परिवर्तन हो जाती है। ऑप्शन नंबर हम बी को लॉक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ऑर्गेस्ट्रॉल किसके द्वारा प्राप्त होता है? तो वो बसीय तेल द्वारा प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फास्फोलिपिड्स का उदाहरण होता है। फास्फोलिपिड्स का उदाहरण क्या होता है? वो होता है बेटा लेसिथिन्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्टेरॉल में कितने समूह होते हैं? तो दो समूह होते हैं स्टेरॉल्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, इस क्वेश्चन को देखेंगे एक बार, पच्चीसवां क्वेश्चन है उत्पादित लिपिड्स में हो सकता है, तो आपको नाइट्रोजन युक्त क्षार हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फास्फोलिपिड्स कौन से लिपिड होते हैं? तो फास्फोलिपिड यौगिक लिपिड्स होते हैं बेटा, ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा पौधों में कौन सी बसा नहीं पाई जाती है? तो पौधों में बेटा जो बसा नहीं पाई जाती है वो कोलेस्ट्रॉल नहीं पाई जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बसा किसमें विभाजित होती है? तो बसा वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में विभाजित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है आवश्यक वसीय अम्ल के महत्व के बारे में सर्वप्रथम किसने बताया? तो वो बताया था बर एवं बर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है असंतृप्त अम्ल और संतृप्त अम्ल में बदलने की प्रक्रिया कहलाती है, वो हाइड्रोजनीकरण कहलाती है। असंतृप्त अम्ल को संतृप्त अम्ल में बदलने की क्रिया हाइड्रोजनीकरण कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन को एक बार देखेंगे। ये क्वेश्चन आपके सामने है कि निम्नलिखित वसा में कौन सी अल्प और मध्य वसीय अम्लों की श्रृंखला में समृद्धि है? तो आपको वो है मक्खन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आहार में संतृप्त और सम, देखो आहार में संतृप्त वसा उच्चता निम्नलिखित विकारों में से किससे संबंधित हो सकती है? तो वो हो सकती है हाद्र, कह सकते हैं जो हाद्रवाहिका रोग होता है उससे हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वह लिपिका जिसमें जल भीरु और जल प्रेमी समूह दोनों होते हैं वो होता है विषमाणु कह सकते हैं भौतिक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, यहां देखिए चौंतीसवां क्वेश्चन बोलेंगे, स्टेरॉइड में एक चक्र विलय होता है वो कहलाता है पेटोनो पर हाइड्रो कह सकते हैं फेनिड्रिफ, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है वसा अवशोषित की प्रवस्था में जो क्रम शामिल होता है वो उपरोक्त सभी क्रम शामिल होते हैं, ऑप्शन नंबर डी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है निम्न में कौन आवश्यक वसमीय अम्ल का स्रोत नहीं है? तो वो होता है रुई के बीज का जो तेल होता है वो, ठीक है, जो रुई में भी जो बीज निकलते हैं उसका जो तेल होता है वो एक वसीम अम्ल का स्रोत नहीं होता है। कह रहा है निम्न में से कौन सा स्वस्थ वसा माना जा माना जाता है? स्वस्थ जो वसा माना जाता है वो होता है असंतृप्त वसा माना जाता है। यह बोला क्या है शाकाहारी आहार में आवश्यक कमी होती है वो होती है संतृप्त वसीय अम्ल की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है शिशु के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण आवश्यक वसीय अम्ल कौन सा है? तो शिशु के लिए सबसे महत्वपूर्ण होता है वो होता है कह सकते हैं आर्कियो, देखो आर्की कह सकते हैं आर्किडोनिक अम्ल, आर्की जो, जो आर्किडोनिक अम्ल होता है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है छोटे बच्चों के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है निम्नलिखित में से कम मात्रा में संतृप्त वसीय अम्ल होते हैं, तो वो होते हैं बेटा कह सकते हैं जो सरसों का तेल होता है वो कम मात्रा में संतृप्त वसीय अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि लाइपेज मदद करता है, तो लाइपेज बेटा लाइपेज जो मदद करता है वो करता है लाइपेज की, ठीक है, मदद करता है लाइपेज की। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एम यू एफ ए का सर्वोत्तम साधन किसका है? वो होता है जैतून के तेल का होता है, जैतून के तेल का। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो कह रहा है ताप से कौन से पदार्थ, ताप से कौन से पदार्थ को एलुगेंट हो जाते हैं तो बसा हो जाता, बसा के, ठीक है, बसा यदि बासा को ताप किया जाए तो जो बसा में जो एलुगेंटेड पदार्थ होते हैं वो क्या हो जाते हैं बेटा, पदार्थ क्या हो जाते हैं, को एगुलेंट, को एलुलेंट हो जाते हैं बसा वाले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एम यू एफ ए का अच्छा स्रोत कौन सा है, वो होता है बेटा मूंगफली का। यहां कह रहा है बेकरी उत्पादन में जो ट्रांसफैट वाली कौन सी वसा प्रा, प्राचुर मात्रा में होती है, वो होती है हाइड्रोजेनेटिक वसा। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है वसा ऊर्जा को कम करने के लिए मांस हैमबर्गर में वसा की थोड़ी मात्रा के बदले में क्या मिलाते हैं, तो वो मिलाते हैं गोंद, गोंद या फिर गम को मिलाया जाता है, ठीक है, हाँ, वसा के लिए, फैट बनाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है निम्नलिखित में से तेल एकल असंतृप्त वसा अम्ल जिसे हम एफ यू एम ए कहते हैं उसका अच्छा साधन जैतून का तेल होता है या फिर मूंगफली का तेल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है भोजन जिसमें संतृप्त वसा और ट्रांस वसा एंड कोलेस्ट्रॉल और परिष्कृत शर्करा कम होती है वो होती है लिपिड्स स्तर पर। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किसके पर्याप्त अनुपात वाला भोजन आपके साथ, ठीक है, ज्यादातर कह सकते हैं ज्यादा देर टिकता है, तो वो होता है वसा। वसा सबसे ज्यादा देर हमारी बॉडी में टिकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वसा के संतृप्त होने के स्तर का अनुमान किस तरीके से लगाया जाता है, तो वो लगाया जाता है आयोडीन, आयोडीन कह सकते हैं वैल्यू द्वारा, आयोडीन की वैल्यू द्वारा उसको लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मानव शरीर में वसा की सुपरिचितता के लिए उत्तरदायी एंजाइम होते हैं, वो लाइपेज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा ओमेगा थ्री वसा अम्ल है, वो होता है बेटा लिनोलेइक अम्ल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, इसको देखिए तिरपनवा क्वेश्चन बोला गया है ग्लूटन मुक्त आहार किस बीमारी के रोगों को दिया जाता है, तो वो दिया जाता है जो बीमार हो जाते हैं, सीलियाक बीमारी जो होती है, सीलियाक बीमारी जिसे बोलते हैं उसके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कैरोटीन का शोषण करने के लिए भोजन में निम्नलिखित तत्वों की जरूरत होती है, वो वसा की होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन अनिवार्य वसा युक्त लिपिड है, तो वो होता है बेटा अनिवार्य जो होता है वो होता है कह सकते हैं लिनोलेइक एसिड। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है किसने ऑक्सीडेशन ऑक्सीडे ऑक्सीडेशन में से सर्वाधिक ऊर्जा प्रतिग्रहण प्राप्त की है, वो की है बसा की। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, ध्यान से देखेंगे, PUFA का उदाहरण क्या है? सभी लोग पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। टेलीग्राम का, टेलीग्राम पर जाइए, टेलीग्राम पर सारी पीडीएफ डाल रखी है, जाके देख लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए अपने फोन में, और किसी भी कैफे में जाकर निकलवा सकते हैं। यहाँ है PUFA का उदाहरण है, उपरोक्त सभी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आ, कह सकते हैं जो वन स्तरीय तेल होते हैं उनका स्रोत क्या होता है? वो होता है पॉली असंतृप्त वसीय अम्ल। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बसा आघुलनशील होते हैं, पानी में आघुलनशील होते हैं बसा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है एक स्वस्थ मानव में सांस लेने की औसत क्रिया कितनी होती है? तो 12 से 18 बार एक मिनट में सांस लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कोलेस्ट्रॉल का सर्वाधिक घनिष्ठ संबंध किससे है? तो वो बसा से होता है, कोलेस्ट्रॉल का सबसे ज्यादा संबंध, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल से बोलते हैं। बसा या फिर तेल अधिक देर तक गर्म करने से एक हानिकारक पदार्थ बनता है, वो बनता है बेटा एक्रो, कह सकते हैं एक्रोलिन जो होता है, बसा को यदि ये तेल को ज्यादा देर तक गर्म करेंगे तो एक्रोलिन एक हानिकारक पदार्थ बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बसा को पचाने के लिए आवश्यक एंजाइम लाइपेज पाया जाता है, वो अग्न्याशय रस में। बसा को लाइपेज एंजाइम द्वारा पचाया जाता है, जो अग्न्याशय या फिर पेंक्रियाज से बोलते हैं, उसमें पाया जाता है। यह कह रहा है एक मोटे या फिर स्थूल व्यक्ति को कम उपयोगी करना चाहिए बसा। एक मोटा व्यक्ति है या स्थूलकाय व्यक्ति है उसको बेटा बसा का यूज कम करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है सर्वाधिक ऊर्जा की कैलोरी उत्पन्न करती है वो शुद्ध घी, सबसे ज्यादा कैलोरी उत्पन्न करती है सर्वाधिक, ठीक है, घी शुद्ध घी होता है वो आपको सबसे ज्यादा ऊर्जा देता है। बसा के पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम को कहते हैं, तो बसा के पाचन क्रिया करने वाले एंजाइम को कह सकते हैं लाइपोलिटिक एंजाइम बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी को लॉक कर देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है पित्त आवश्यक होता है, पित्त आवश्यक किसके लिए होता है? वो होता है बसा पाचन करने के लिए पित्त की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इसको देखिएगा। यह बोला गया है बसा की कमी से त्वचा रोग और छोटे छोटे जो नुकीले दाने निकलने निकल आते हैं, ये लक्षण कहलाते हैं, ठीक है। तो बसा की कमी से त्वचा पर त्वचा के कुछ रोग हो जाते हैं, छोटे छोटे दाने निकल आते हैं, ये कुछ बसा के कारण हो जाते हैं। और ये किसका, ये लक्षण किसका होता है? ये होता है फाइब्रोडर्मा का, ठीक है। बसा की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? फाइब्रोडर्मा रोग हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ओबेसिटी रोग किससे हो जाता है? बसा की कमी से, अधिकता से हो जाता है। यहाँ है कैरोटीन का शोषण किसकी उपलब्ध उपस्थिति में होता है? तो आप कहोगे ये बसा और पित्त दोनों की उपस्थिति में होता है, उपरोक्त सी को लॉक कर देना। हम पार्ट अब हम पार्ट फोर की बात करेंगे।
पार्ट फोर में हम प्रोटीन को देखेंगे। पार्ट फोर में प्रोटीन के बारे में डिस्कस करेंगे कि प्रोटीन हमारे बॉडी में किस तरीके से काम करता है, वो क्या होते हैं, पाचन कौन करता है प्रोटीन का। अब ये मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट होंगे, उसके आधार पर हम सारे क्वेश्चन करा रहे हैं टॉपिक बाय टॉपिक। आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना। उसके बाद में हम देखेंगे विटामिन को, मिनरल को, ठीक है, और वाटर का हमारे बॉडी में क्या प्रॉब्लम होती है, क्या क्या सोल्यूशन होता है, उसके बारे में सब कुछ देखेंगे, ठीक है। अब मिनरल्स जैसे कि आयरन हो गया, जिंक हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, कैल्शियम हो गया, वो हमारे बॉडी में किस तरीके से काम करते हैं उनके बारे में हम पार्ट फोर में देखेंगे। तो आप अभी वीडियो को सब्सक्राइब, देखो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। और पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, उस पर जाइए और पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए। कोई भी दिक्कत हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। Thank you for watching this video. WhatsApp number हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, व्हाट्सएप पे मैसेज करिए, हम आपको रिप्लाई कर देंगे, ठीक है।